ये जो नगर निगम शिमला का चुनाव दो मई को होना तैय हुआ है इसमें आपको मालूम है कि ये जो नगर निगम का चुनाव इस बार होने जा रहा है वो तैय करेगा कि शिमला के विकास की दिशा की सोर जाएगी क्या ये विकास की दिशा ये जो पीछले पांच वर्षों में जो भाजपा की नगर निगम और प्रदेश की सरकार रही है इसके द्वारा जो सेवाओं का निजी करण है इसके द्वारा जो जनता के ऊपर टैक्स के नाम पर आर्तिक बोज़ डालने का जो कारे किया गया है और इसके साथ साथ जो शिमला शेर के नगर निगम की संपतियां है जिसका सौमित्व इस शेर की जनता का है उनको बेचने का काम जो किया है हमारी पार्टी CPIM जो है इन नीतियों के खिलाब एक विकल्ग के रूप में जो है इस चुनाव में उत्री और आपको मालूम है कि 2012 से 17 तक जो CPIM का कारे काल रहा है बेशक संख्या कम थी उस समय भी आप सबको मालूम है मेर डेप्टी मेर और दो पार्शद हमारे थे परंतु आपने देखा है नगर निगम शिमला के इतियास में एक नई दिशाक जो है उस समय शेयर के विकास को दी गई थी और जिसको भाजपा ने पूरी तरह से तैस्सनेस किया इस बारी भी हमारी पार्ठी जो है जो हमारे पा जो है शेर हर घर हर व्यक्ति के लिए जो है ये शेर अमीर है गरीब है चोटा वैपारि है करमचारी है चात्र है युवा है उसको करने के लिए जो किया है इनी विकल्पों के साथ हमारी पार्टी स्टुनाव में उत्रिये और जिस बरकार से आप देखे हैं कि जो लोग आज आप देख रहे हैं 2017 में उस समय 40 रुपे प्रती घरता प्रती मां जो है घ्रेली उदर है आज 177 है यह जो नीतियां दोनों पाटियों के इसके खलाब इन विकल्पिंग नीतियों के यह जो संगर्श हमारा जो बाहर रहा है आप देख लें पांच वर्शों के अंदर यह शिमला शहर की जंता की यहां पर बनी थी और नीति उनके घर के तरव दी उनके विकास की वही जो है उमारा संगर्श हो है वो रहेगा सडकों पर जो जंता का संगर्श है वो नगर निगम के अंदर जाए इस बुद्धे के साथ जो है हम यहां पर आज शिमला शहर में नग रिष्टों के लिए